है व्रीबन मैं मैं पांडे आप लोग अपने यूट्यूब चैनल के से इटाइली स्पेसिलिस्ट में बहुत बहुत स्वागत करता हूं और आज मेरे टाइली ऑनलाइन क्लास का टॉपिक है और प्रासेसिंग इट मिन्स आदेश की प्रक्रिया परचेज और प्रासेसिंग औ प्रासेसिंग कंप्लीट करके माल परचेज हम कैसे करते हैं वह सारा कुछ इस वीडियो में बताने वाला हूं तो वीडियो बहुत इंपॉर्टन और बहुत खास है वीडियो को आप लास तक देखें तो बीना देरी किये हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं उससे पहले एक बार मैं फिर से आपसे कहना चाहता हूं कि यदि आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब न किया हो तो अभी कर लें वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें तो मारी वीडियो को सेर करना न भूलें विकाज यदि आप इससे ज्यादा से ज्यादा से ज्यादा से एर करेंगे तो ज्यादा लोग इस फ्री क्लास तको प्राप्ट कर पाएंगी और उनको टैली का फुल नॉलेज हो पावेगा तो चलिए स्टार्ट करते हैं आप देख पर जा करके क्लिक करेंगे और inventory features पर जा करके हम order processing को activate कर लेते हैं यहाँ पर जा करके हम enter करें या I press कर दें आप देख पा रहे हैं inventory features में हम आ गया हैं और आप down arrow की से निचे आएंगे आप देख पा रहे हैं order processing इसके अंतरगत है आपका enable purchase order processing इसे हम yes करेंगे enter करेंगे next आपका enable sales order processing इसे भी हम यहाँ से yes करेंगे accept कर लेंगे इसको enter करते विए नीचे आएं या फिर हम यहीं पर control प्लस एक प्रेस कर देंगे तो हमारी setting save हो जाएगी यहीं से हम statry and taxation में because हम जो mall order purchase कर रहे हैं उसके लिए हमारा GST चार्ज होगा तो GST को भी हम यहाँ स पर लेते हैं जो की company से में पहले से activated है कम GST detail आप यहाँ fill up कर लेंगे और इसको control ले करके हम save कर लेंगे हम back करके आ जाते हैं यहाँ से control करके save करेंगे back करके आ जाएंगे आपने देखा हमने order processing तथा statry and taxation GST को भी मैंने activate कर लिया है अब हमें purchase order processing किस पर करना है उसके वीडियो में मैं केवल purchase order processing पर बात करूँगा आप देखें example है KCI and company place an order to diamond infotech for the following items order number PO slash 001 यह आपका है example है कि KCI and company ने diamond infotech को order book करा निम लिखित item पर जिसका order number है PO slash 001 इसमें item quantity rate CGST and SGST item है आपका mouse 20 पीस है आपका 80 रुपए के rate से जिस पर 6% CGST और 6% SGST चार्ज हुआ है कीबूर्ड आपका 20 पीस 220 के rate से 6% CGST, 6% SGST, 6% SGST, हार्ड डिस है आपका 10 पीस और इसका भी जो rate है 35 रुपए है 6% CGST और SGST लगा होता है चली हम देखते हैं इस पर हम work करते हैं औ हम चलते हैं टैली में और यहां पर हमने वो सारे lasers और items बना रखे हैं जिसने जिसको भी laser and item बनाने में को भी problem होती हो GST laser बनाने में कोई problem होती हो वो हमारी पिछली वीडियो जरूर देख लेगा जिससे उसको complete knowledge हो जाएगा because इस टैली की class में मैं step by step वीडियो डाल रहा हूँ जिससे किसी को कोई भी confusion हो तो playlist पे जाकर के step by step वीडियो देख सकता है अब हम चलते हैं हम आपको एक बार दिखा दें account info में display पर आप जाएं वो सारे lasers हमने बना रखे हैं आपस जो जरूरत के हैं इसमें आपका tax laser, party laser, purchase and sales laser हमने बना रखा है inventory info में जाकर के आप देखे हैं item detail में तो हमने जो items create कर रखे हैं जो जरूरी items है जैसा की example में बताया गया है उसी साब से मैं आपको बता रहा हूँ आप ध्यान दें transaction में अभी तक आप लोगों को दो vouchers मिलते थे accounting voucher and inventory voucher बट एक voucher बढ़ गया जिसे हम order vouchers कहते हैं तो order processing का work हम inventory voucher या accounting voucher से जा करके भी कर सकते थे बट हम directly order voucher पर जा कर सकते हैं यहाँ से order voucher क्लिक कर लेंगे हमारा order voucher open हो जाएगा अगर हम back करके जाते हैं मानलीजे हम accounting voucher से जाना चाहते हैं अकाउंटिंग वाउचर पर हम हैं और अगर हमें directly order voucher पर जाना है तो आप देखें control प्लस F2 shortcut है बटन बार पर देखें वाउचर order voucher के लिए control प्लस F2 इस पर हम click कर दें या control प्लस F2 हम press कर देंगे तो directly हम order voucher creation पर पहुंच जाएंगे तो कहने का मतलब चाहे हम transaction से directly order voucher पर जाएं या फिर हम button बार से shortcut के माध्यम से order voucher पर जाएं जैसा कि मैंने आपको बताया कि आज हम purchase order processing की बात करेंगे तो हम यहां से alt plus F4 प्रेस करेंगे और purchase order processing में हम आ जाएंगे जिस date को आप purchase order book कर रहे हूं वो date आप चुन सकते हैं यहां हम date ले लेते हैं party name में हम diamond info tech चुन लेते हैं हमारे supplier है जिनका order book कर रहे हैं जिनके पास हमें आसे accept करते वह आएंगे order number है मेरा PO slash 001 एंटर करेंगे purchase के लिए हम order book कर रहे हैं तो purchase account करेंगे यहां पर name of item में हम चुनते हैं mouse जैसा कि अभी example में आप लोगों ने देखा आप ध्यान दें due on due on में आप वो date को डालेंगे जिस date को हमें माल receive करना है जिस दिन हमें order place करवाना है receive करना है वो date हम डालेंगे तो मान लेते हैं हम कि first November को ही हम माल book भी कर रहे हैं और first November को हमको delivery भी चीए तो हम यहां पर क्या करते हैं first November कर दिया हमने हम यहां उसकी quantity provide करेंगे अब यह example में आपने देखा 20 नौस है तो 20 नौस दे दिया rate है 80 rupees per piece 80 rupees per piece के हिसाब से मैंने इसको दे दिया एंटर करेंगे next item है हमारा keyboard हमने दिया हुआ है keyboard की बोर्ड में भी वही हम date डाल दे रहे हैं और यह भी 20 pieces है 220 रुपए के rate से है next हम करेंगे address एंटर करेंगे इसमें भी date हम वही रखते हैं और यहां पर हमारा 10 pieces है 10 pieces हम यहां पर एंटर करते हैं और per piece rate हमारा 3500 के rate से जैसा के भी example में आप लोगों को दिखाया है मैंने आपको मैं एक बार फिर से example दिखा दे रहा हूँ जैसे आपको कोई doubt नहों के CI and company place an order to diamond infotech for the following items order number यह है item में उनकी quantity यह है rate यह है और यह cgst और sgst इसमें जो rate प्रोइट किया जा रहा है हम back करके चलते हैं और यहां से enter करते हैं और accept करा लेते हैं यह हमारे पास और भी कोई item का हम order place कर रहा है तो हम वो item यहां provide करेंगे अन्यदा हम enter करते हुए नीचे आ जाएंगे और यहां पर जो cgst और sgst चार्ज हो रहा है 66% वो हम यह cgst देंगे automatically cut जाएगा cgst आप ध्यान दें यह ledgers आपको पहले बनाने होंगे और पर item आपको gst rate प्रवाइड करना होगा तभी यह deduction लेगा अगर किसी को कोई problem है तो हमारी gst से related पिछली वीडियो जरूर देख लीजिए आप जैसे आपको कोई भी confusion ना रह जाए sgst करके enter करके यह enter करके आते हैं अगर हमें tax analysis करना है तो alt के साथ a press कर देंगे और tax analysis आ जाएगा alt plus fone करेंगे तो detailed में प्रवाइड हो जाएगा और tax analysis कर सकते हो आप mouse पर जो cgst sgst कितना charge हुआ है वो सब पर जिस item पर जिसे आपका keyboard है mouse है hardis है तो किस पर कितना आपका gst charge हुआ है वो आप देख सकते हैं इसमें हम यहां से बैका जाते हैं और यहां से enter करके इसको accept कर लेते हैं अब हम चलते हैं थोड़ा सा statement चेक कर लेते हैं statement चेक करने क हैं जहां से हम stock group के आधार पर यह stock item के आधार से या फिर हम laser के इसाप से check कर सकते हैं अकर हमें item detail के इसाप से check करना अपना order तो आप देख पा रहे हैं enter करेंगे तो आपको purchase order outstanding so करेगा यहां पर जो आपकी party है वो दिख जाएगी order quantity कितना था balance quantity अभी हमारे पास कुछ भी deliberate नहीं हुआ है rate यह है इसकी value यह बन रही है अभी due on अभी कोई भी due date ने चुकि first November को ही हम काम कर रहे है जो date हम लेजर जो example provide कर रहे है हम first November की date में ही कर रहे है और first November इसका due on date है इसलिए अभी यहां कोई date कोई due date नहीं बढ़ा हुआ है इसको detailed में चाहिए तो alt plus f1 कर ले अगर हम laser wise check करना चाते हैं पार्टी वाइज जिस पार्टी से हमें order दिया हुआ है तो हम यह उस पार्टी को चुनेंगे और क्या-क्या हमने item order किया हुआ और उसकी quantity कितनी है यहां पर सो करेगा हम यहां से back करके आते हैं back करके आ जाते हैं all orders जो भी कोई order हमने provide किया हुआ है book किया हुआ purchase order वो सारा कुछ आपको यहां से दिख जाएगा good detailed किस party से हमने book करा हुआ है तो इस तरह से हम complete outstanding report check कर सकते हैं यहां यह आप देख पार है order quantity 20 है और balance quantity 20 है जब हम order book किये हुआ है 20 और उसमें से अगर हमने कुछ भी receive कर लिया और जो pending amount होता है जो pending items होते है व report हम कैसे check कर पाते हैं अब हम चलते हैं tracking number हम कैसे provide करते हैं इसके लिए हमें एक setting activate करना होगा हम features में जाएंगे और features में जा करके inventory features में जाएंगे directly inventory features open है because हम inventory में ही है हम यहां से enter करते हुए आ जाएंगे और यहां हम enter करते हुए आएंगे आप देखें other features में हमारा है use tracking numbers enable delivery and receipt note इसे हम yes कर लेंगे साथ साथ में हम rejection inward and outward भी activated कर ले रहे हैं because अभी इसकी आवसकता पड़ेगी enter करते हुए हम इसको accept कर लेते हैं अब हम यहां पर receipt note में tracking चुकि जब हम माल purchase order दे रहे होते हैं तो उसके लिए receipt note में हम उसका tracking number प्रवाइड करते हैं हम माल sell कर रहे होते हैं चुकि हमें delivery करने होती है तो हम delivery note में उसका tracking number प्रवाइड करते हैं तो यहां से हम alt plus f9 प्रेस करेंगे तो आपका receipt note present हो जाएगा हम एक reference number प्रवाइड कर देते हैं rn slash 001 enter करते हैं यहां जैसे ही अपना आप party name दे दिये और जैसे ही आप order चुनेंगे जस्ट आपके सामने पूरा detail आपका provide हो जाएगा जो आपने purchase में order book करा हुआ है आप देख पा रहे हैं सारी चीजे आपके सामने वह ऐसे ही आ गई यहां पर हम क्या करते हैं पर item जा करके हम उसका tracking number प्रवाइड करते हैं आप देख रहे हैं rn slash 001 जो हमारा है वह हमारा tracking number बन जाता है और यहां पर order number हमने provide कर दिया आप देख पा रहे हैं tracking number हो गया order number हो गया due on जो आपने due date आप प्रवाइड करा हुआ था इससे एक फायदा है कि हम जो भी आइटम ने order book करा हुआ है उसे हम जब चाहें तब track कर सकते हैं tracking number का सबसे बड़ा profit ही होता है यह ज़्यादा तर आपको online के लिए है online में माल चला हुआ है तो उसका tracking number company आपको provide कर देती है जिससे आप उसका exact location प्राप्त करते रहें इस्टेटस आपको मिलता रहता है इसी तरीके से हम same हर एक product के साथ करते चले जाएंगे बस उसको वही tracking number और order number provide करते चले जाएंगे जिससे हमारा प्रतेक item के साथ उसका tracking number add हो जाएगा यह बहुत important है इसको आप जरूर ध्यान से देखेंगे तभी समझ में आएगा यह concept बस accept करते हैं चले जाते हैं आपको यहाँ पता चल जाता है क्या amount है कितना हमें complete pay करना है अगर आपको उसमें कोई problem है तो आप क्या करते हैं reject करते हैं यह item का damage यह item आपको पसंद रही है उसमें आप कम करना चाहते हो तो उसके लिए आपको rejection out करना होता है जब हम purchase order देते हैं तो हम rejection out करते हैं और जब हम sales order लेते हैं किसी से तो rejection in करते हैं हमारी party हमारे पास rejection भेजती है तो rejection in होता और जब हम supplier को rejection देते हैं तो वो rejection out होता है आपर हम shortcut use करेंगे alt plus f6 जो मैं shortcut use कर रहा हूँ वो आपको button bar पर ही प्रेशित हो रहा है तो आप यहां से भी उसको check कर सकते हैं आप ध्यान दें rejection in और out में दिया आपको कोई confusion बनती है तो आप ध्यान देंगे rejection out में आपको supplier name and address दिखेगा और rejection in में आपको customer name and address दिखेगा तो customer जब हम sales order लेते हैं तो हमें delay rejection in करना होता है तो हमें customer से प्राप्त होता है और हम supplier को दे रहे हैं इसलिए supplier का name and address हमें provide करना है laser हमारा क्या है diamond infotech automatic आपका name and address supplier का आ जाएगा यहां जो item हमें ignore करना है जैसे हमारा sdd का rate ज्यादा है तो हम क्या करते हैं दो पीस sdd हम कम कर लेते हैं हार्ड इस अपना दो पीस हम कम कर ले रहे है 10 है इसमें से 2 नौस हम कम कर लेंगे आप देखेंगे भी मैं purchase करूंगा तो directly automatic वो two pieces कम हो करके purchasing हो जाएगा enter करके accept कर लेते हैं आपने देखा कैसे हमने purchase order book किया उस पर हमने tracking number कैसे provide किया और फिर उसका हम rejection कैसे किया अगर हमें दो पीस कम करके लेना तो उसका rejection हम कैसे provide करते हैं अब हम चलते हैं purchase करके दिखाते आपको accounting voucher में आगे यहाँ पर हम क्या करेंगे F9 प्रेस करेंगे F9 purchase voucher है ध्यान रहेगा कि आप item invoice mode में ही entry करेंगे diamond info tech यहां हम वही आपना receipt note tracking number प्रवाइड करते हैं और यह जो due date है वह आगे आपका in drop list करेंगे यहां order number automatic आ जाएगा यहां पर यह दिकोई आपको other reference प्रवाइड करना है तो आप यहां डाल सकते हैं यह आप enter करते हुए बाहर आ जाए purchase पर हम click करेंगे आप देख पार है directly वो item चुकि order number चुनते ही complete items आगे और आप ध्यान दें mouse 20 pieces है keyboard 20 pieces है but hardest 8 piece है because हमने rejection out में जा करके 2 pieces को reject कर दिया था तो हमारा total amount यहां बनेगा 34,000 और complete total जो हमारा grand total होगा वो 38,080 रुपे होगा because इसमें 2040, 2040 आपका cgst और sgst add हम यहां से enter करते हुए accept कर लेंगे ध्यान देंगे आप यह कोई confusion आपको बनती है तो आप वीडियो को repeat करके देख लेंगे तो आपकी सारी confusions दूर हो जाएंगे एंटर करते हुए हम आज आते हैं और हम accept कर लेते हैं यहां new reference में हम डालेंगे यहां हो गया हमें उसी day लेना है तो हम यहां पर कोई भी day नहीं डालते हैं due date हम यहां से enter करके accept कर लेते हैं अब यहां डिस्प्ले में जा करके order register आपको provide कराएंगे statement of inventory पर आप आजाएंगे sales order outstanding पर आजाएंगे हम laser wise check करेंगे तो laser में हमें diamond info tech पर जाना है आप देखें enter करके हम देखेंगे तो आप देखें order मेरा था 10 और balance quantity 2 तू pieces मेरा pending है अब वो pending किस reason से है यह आप यहां पर alt plus f phone करेंगे तो यह आपको पता चलेगा इसको reject किया गया हुआ है तो reason आपको पता चल जाएगा जिससे और अगर आपने 10 quantity order आ किया हुआ है और उसमें से 8 ही उन्होंने भीजा तो 2 पेंडिंग हो जाएगा अगर आपने reject नहीं किया होगा तो 2 उनसे आपको प्राप्त करना रहेगा 2 pieces अगर आपने reject कर दिया है तो उस condition में वो आपको फिर delivery नहीं करेंगे जब तक आप उनसे नहीं कहेंगे या मतलब जब तक आप supplier से नहीं कहेंगे तो इस तरह से अपना outstanding भी check कर सकते हैं तो ये था complete आपका order processing तो मैं आसा करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा concept completely समझ में आया होगा ये कोई भी problem रहती है कोई भी तक subscribe ना किया हो तो अब जरूर कर लें मिलते हैं next video में next topic के जाथ तब तक के लिए thank you जै हिंद